नमस्कार दोस्तों एक्जाम इत्र में आपका स्वागता आश्या करता हूं आप सभी अच्छ हमगे तो दोस्तों आपके गवर्मेंट मेडिकल कोलेजन होस्पिटल जीम सी एच के बीए सी नर्सिंग एडिमिट कार्ड वो रिलीज कर दियेगे तो इस वीडियो में हम इस ती मैंने इस से लिटेट डिटेल वीडियो आपको अल्रेडी प्रोवाइड करवारगा जिसमें आपके इलिजिबिलेटी क्राइटीरिया फॉर्म से रिलेटेड फीस वगरा डिटेल में सारी चीज़े आपको समझा रखिये तो वो वीडियो आप जाके देख लिए जि तो आपके लिस्ट दी केंडियेट की वो बारा जुलाई को जारी कर दी गी थी जो भी केंडियेट जिनोंने अपना फॉम है वो जी बी केंडियेट का लिस्ट में नाम है वो सभी candidate G-Sate का जो government college है तो इसका जो interest test होगा उसके लिए eligible है वो सारे candidate जिनका list में नाम है वो interest test है वो दे सकते हैं अब आपका जो admit card है वो आपका जारी कर दिया गया तो admit card किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है और जो आपका end test test होगा वो होगा 27 जुलाई 2024 को तीन बज़े से लेके पांस बज़े तक दो गुंटे का आपको time दिया जाएगा result है वो आपका 31 तारीक को जारी कर दिया जाएगा तो आपको result किस तरीके से देखना है क्या procedure उससे में आपको सारी वीडियो अवेलेबल करवा दूंगा counseling से रिलिटेड या आपके डोकुमेंट बगरा आपको तो वो डेटेल वीडियो आपको future में मिल जाएगा तो आप चैनल को subscribe करके प्रेस करना जिससे कि आने वाले सभी वीडियो जी को notification आपको मिल सके तो आप जैसे ही official website पर जाएगे तो official website पर आपको इस तरीके से जो admission वाले section में जाएगे तो interface देखने हो मिलेगा अब यहाँ पर आप देख सकते है कि आपका prospect वगरा detail में सारी चीज़ आपको लेडिय यहाँ पर notice provide करवा रहे हैं तो यह fifth number पर जो आपका एक link दिखाई दे रहा है download e-admit card, role number, 4G set, enter test, BSC paramedical courses तो BSC paramedical courses मतलब की इसमें paramedical, nursing वगरा सारा सब कुछ यह आप इस link से download कर सकते हैं तो आपको इस link पर click करना आप जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरीक application ID है, क्यावल वो application ID आपको यहाँ पर fill करनी है और फिर इस download role number पर आपको click कर देना, आप जैसे ही click करेंगे तो आपके सामने आपका जो admit card है वो open हो जाएगा, उसे आप download कर सकते हैं और उसका print है वो आप निकलवा सकते हैं, आप admit card को save जरूर करके रहे हैं क्योंकि counseling के time आपको admit card की है, वो जरूरत पढ़ेगी, अब next है कि last time में preparation किसे रहेगा सकरें, तो एक बार में briefly आपको फिर से जो आपका syllabus बग रहा है, जो आपका interest exam में जठा होगा, इसका pattern समझा जाता हूँ, तो जो आपका paper होगा, वो English language में होगा, total hundred क्यों सुनाएंगे, और A क्यों एक marks कराने वाल है, negative marking आपको नहीं देखने को मिलेगी यहां पर, और दो गंटे का, जैसे कि 3 बज़े से 5 बज़े देख आपका paper होगा, तो दो गंटे का आपको time मिलेगा, अब इसमें जो सबसे most important है, वो यह है कि आपका interest test होगा, उसमें आपको minimum इतना score लेके आना है, अ बाकी SC category से हैं, तो 40% से नीचे नहीं होना चाहिए, जैसे general, OBC या AWS category के लिए 45% है, बाकी SC, ST के लिए 40% है यहां पर, तो इससे अगर नीचे score आपका आता है, interest test में, तो आप counseling के लिए eligible भी नहीं हो पाएंगे, वैसे इसमें जो admission है, वो merit based पर होगा, इतने score पर आपका admission नहीं होगा, यह इन्होंने mini में अपना qualifying score दे रहा है, कि आपको कम से कम इतना तो लाना ही होगा, और बाकी आप यह ना सोची कि इतना score आजाएगा, तो मेरा हो जाएगा, इतने से score पर नहीं होता, आप मेरे previous year के वीडियो देख सकते हैं, उनमें आपको detail में कटो वगरा स seats हैं, और all over India के candidates इसमें participate करते हैं, और जो candidate के candidate हैं, उनको भी अलग से quota इसमें दिया जाता है, बाकी के जो other state के candidate हैं, उनके लिए भी यहाँ पे, जो seat हैं, वो limited ही रखी गी है, अब syllabus क्या पूछा जाएगा, syllabus इसमें पूछा जाएगा, आपका physics, chemistry और biology, क्यों तीन ही subject है biology के आपके 50 questions पूछा जाएंगे, physics के आपके 25 questions और chemistry के आपके 25 questions, इनके अलावा आपका other कोई subject नहीं पूछा जाएगा, और 10 plus 2 standard आपका पूछा जाता है, इसमें आपका 11 और 12 का दोनों का syllabus आता है, ऐसा नहीं कि 10 plus 2 mention कर रहा तो काभी सरे student तो इस confusion में रहते कि यहाँ पे 10 plus 2 कर रहा तो केवल 12 का ही पूछा जाएगा, यहाँ पर 10 plus 2 का मतलब होता है, 11 और 12 तो 11 और 12 का आपका जो NCIT-based syllabus से वो पूछा जाता है, तो आपको उसको follow करना होता है, अब last time में आप क्या पढ़ना है, तो last time में आप theory में focus ना करके, आप objective-based पे अपना syllabus से वो complete करे, objective- objective-based पे यह होता है कि आप जितनी ज़्यादा questionnaire practice करेंगे, उतने ही आपके chances से वो increase होंगे कि आप अपने लिए अच्छा score वो gain कर सकें, तो मैंने description box में आपको objective ebook प्रोवाइड करवा रखी है, तो आप उसे avail कर सकते हैं, आप avail किस तरीकर से करना है, तो आप जैसे ही वीड ebook में इसको अभी recommend नहीं करूंगा, क्योंकि अभी इतना समय नहीं बचा है कि आप theory को follow करें, तो केवल आप ये objective ebook है, आप इसको follow करें, बहुती कम समय बचा है, तो इस कम समय में, अगर आप पूरी consistency के साथ में, इस objective ebook को भी अच्छे से follow कर लेते हैं, जितना हो सके, आप उतना follow को नहीं को सिस करें, क्योंकि कम समय बचा आपके पास में, आप पूरा syllabus तो नहीं कर पा करना है, आप जैसे ही इस link पर click करेंगे, तो आपके सामनी कुछ इस तरीकर से interface आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये 3 in 1 ebook है, जिसमें 11 उबारिव का chapter wise objective question दिये गये हैं, तीनों subject के with solution भी आपको दिया गया, अगर आप ए question read करते हैं, और उसका solution भी दिया गया तो आपके सामने कुछ इस तरीकर से interface open हो जाएगा, जिसमें अपनी details से वो आपको feel करनी है, अपना first name feel करना है यहाँ पर, यहाँ पर last name, अपनी active email id, अपनी contact detail फिर करके, फिर review and pay पर आपको click कर देना है, आप जैसे ही review and pay पर click करेंगे, तो इस तरीकर से interface हो जाएगा, य यहाँ पर आपके सामने payment options है, वो सारे open हो जाएगे, पे टीम से, गूगल पे से, फोन पे से, credit card, debit card, net banking, तो सारे payment option यहाँ पर आपको available करवा रहे हैं, आप कोई सा भी इसमें से payment option चूज कर सकते हैं, credit card, debit card, net banking, सारे option available करवा रहे हैं, तो आप जैसे ही इपना payment confirm करेंगे, आपको आपकी e-book डाउनलोड करने का option प्राप्त हो जाएगा, वहाँ से आप अपनी e-book को डाउनलोड कर सकते हैं, अगर by chance आपने back कर लिया और अपनी e-book को डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, तो जो आपने email id फिल की थी, उस email पे भी आपको एक mail send किया जाता है, और उस mail म लोक्स में पूछ सकते हैं, या Instagram फोलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं, और जो भी candidate counseling से सम्मंदीत या कोई भी guidance ये, तो वो आप मुझे Instagram पे contact करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं, तो फिलाल के लिए इतना ही था, मिलते next वीडियो में, धन्यवाद जेहिं, जेवारत.